नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 32 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनके हाथ पर बहुत खास अवस्था मौजूद है, तो पहले उसको देखेंगे, फिर इनके प्रश्नों को सुनते हैं, फिर इनकी पॉजिटिव चीजों को बताऊंगा, फिर इनके नेगेटिविटी को, फिर उपाय, फिर इनके हथेली का पूर्णता विश्लेषण। तो देखिए, सबसे बड़ी चीज इनके हाथ पर मुझे क्या दिखी ना, बृहस्पति पर्वत पे बन रहा एग्जैक्ट स्क्वायर और भाग्य रेखा की अद्भुत अवस्था। ऐसे में व्यक्ति को तरक्की 101% मिलती है। तो पहले पॉजिटिविटी को दिखाता हूं, फिर इनके नेगेटिविटी की तरफ चलता हूं। तो इनके क्वेश्चन इस प्रकार से हैं कि governmentjob होगा कि नहीं, किस लेवल का होगा, ऑफिसर के लिए ट्राई कर रही हैं, होगा कि नहीं। तो बहुत ही अच्छे चांसेस है कि आपका हो, आपकी हथेली पर वो अवस्था बनी हुई है। कुछ एज को भी मैं दर्शा दूंगा, दिखा दूंगा कि पार्टिकुलरली इस एज में बहुत ही अच्छे चांस है होने के। आइए देखते हैं। तो देखो, स्ट्रांग फेट लाइन, ये देखो एकदम सुई की तरह पतली फेट लाइन। कुछ ब्रांचेस हैं जो कि मुझे समझाना है इस फेट लाइन के विषय में, वो मैं जब भाग्य रेखा पे आऊंगा तो समझाऊंगा। स्ट्रांग फेट लाइन, ये देखो स्ट्रांग, और जिंदगी के लास्ट तक गई है आपकी भाग्य रेखा, ये बड़ी जबरदस्त है, बड़ी जबरदस्त है। और स्ट्रांग सूर्य रेखा एकदम मस्त। और जो बृहस्पति पर मैं एग्जैक्ट स्क्वायर की बात कर रहा था ना, ये जो आपकी ऑथोरिटी पोस्ट को दर्शाती है, जबरदस्त बना हुआ है, जबरदस्त। और जीवन रेखा पर प्रोग्रेस लाइन आपकी कंटिन्यू बेसिस पर बनी हुई है और तरक्की के योग भी बहुत ही शानदार है, बहुत सही समय में आपने पाम एनालिसिस कराया है। और दूसरा, एक मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग भी डेवलप कर रहे हैं। एक बुद्ध रेखा बन रही है, यहां पर से एक सूर्य रेखा, यहां पर से एक बुद्ध रेखा के कुछ ब्रांचेस है, डेवलपिंग स्टेज में है, यहां पर से एक हल्का सा बनता हुआ नजर भी आ रहा है। और यहां पर से दो तीन लाइंस आपके हैं जो बुद्ध पर्वत पर हैं, ये भी बहुत ही अच्छा इंडिकेशन होता है। सूर्य पर्वत पे बन रहा है स्टार साइन और जबरदस्त सूर्य रेखा बृहस्पति पर स्क्वायर, मतलब अद्भुत है, अद्भुत है। कुछ यात्रा के लाइंस आपके हथेली पर मौजूद हैं, इस केस में यात्राएं जिंदगी पर होती है, वो भी बताया जाएगा। तो ये इनकी पॉजिटिविटी थे जो इस हथेली को बना रही है बहुत ज्यादा खास, बहुत ज्यादा खास। इसके बाद अब इनकी नेगेटिविटी की तरफ चलते हैं, किस बात का इनको ध्यान रखना है, फिर इनके क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे। तो देखो, एक तो क्या है ना, इनकी मंगल बड़ी जबरदस्त है, थंब बड़ा स्ट्रांग है और यहां पर से हल्की रूडनेस वाली नेचर आ रही है। दूसरा, आपकी माइंड रेखा बहुत बड़ी है, तो ऐसे इंसान ओवर कॉन्फिडेंस में गलतियां करते हैं अपनी जिंदगी पर। तो किसी भी प्रकार की ओवर कॉन्फिडेंस में कोई भी निर्णय आप ना ले तो उचित रहेगा, नहीं तो परेशानी आपको हो सकती है, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। तो माइंड रेखा बहुत बड़ी है। इंसान क्या होता है ना, कभी अपने आप को गलत ये लोग नहीं समझ सकते। अब सब समय आप सही नहीं हो सकते, मोस्ट ऑफ द टाइम आप सही हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन फिर भी वहां पर से 5 से 10% आता है कि आप गलत हो सकती हैं और उसी 5-10% केसेस में आपकी जिंदगी खराब कर लोगी आप।
तो ओवर कॉन्फिडेंस में निर्णय नहीं लेना है, एग्रेशन में निर्णय नहीं लेना है, कोशिश करना है चीज़ों को समझ के निर्णय लें, इसका यही एक और आखिरी उपाय है, दूसरा कुछ नहीं। तो यही एक बड़ी नेगेटिविटी इनके हाथ पर थी, बाकी तो वैसे कोई बहुत खास नहीं है। कुछ नॉर्मल मूड स्विंग की प्रॉब्लम्स है तो उसको आप बहुत ही अच्छे तरीके से संतुलित कर सकते हैं, नियंत्रण में ला सकती हैं। और बहुत इंडिपेंडेंट है, मानसिक दबाव मुझे हल्की सी दिख रही है, इंसान बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा। मतलब ऐसा है ना कि आप किसी की बातें भूल नहीं सकते, आप उसको सोचते सोचते ना बात का बतंगर बनाओगी, और जब भी बात का बतंगर बनेगा जिंदगी पर आपकी स्थितियां खराब बन जाएगी, आप उसके वजह से खुद आप बहुत टेंशनाइज रहोगी। तो इसी वजह से ज़्यादा थिंक नहीं करना है, फालतू की बातें दिमाग में तो चलनी ही नहीं चाहिए। फालतू की बातें दिमाग में चलेंगी, दिक्कत सिर्फ और सिर्फ आपको ही होगा और किसी को नहीं होगा, याद रख लेना। तो अभी इनके प्रश्नों की तरफ चलेंगे। ये दो नेगेटिविटी थी, इसका उपाय बस इतना ही करना था, इसके उपरांत कुछ भी करने की आपको आवश्यकता नहीं थी। तो अभी चलते इनके हथेली पर और भी कुछ चीज़ों को दिखाया जाएगा। तो सबसे पहले चीज़ अब इनके क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं, नौकरी होगी कि नहीं, अधिकारी। तो देखो इंडिकेशंस तो बड़े शानदार बने, अगर आपने मेहनत कर लिया ना तो ऑफिसर बनने के बहुत ही अच्छे चांसेस हैं। ऑफिसर में तो बहुत तरह तरह के नौकरी आते हैं, तो उच्च अधिकारी बनने के आपके हथेली पर पूर्णता योग हैं। अगर आप प्रयास करो तो उच्च अधिकारी बन पाओगे। और उससे पहले क्यों नहीं हुआ, तो हल्की हल्की नॉर्मल राहु रेखा भी थी, लेकिन 33 34 से ना जबरदस्त प्रगति का योग है। इस एज में आपने नहीं लिया ना तो बड़ी परेशानी होगी आपको। हालांकि इसके बाद भी है, लेकिन ये जो है ना 34 वाला, ये बड़ा क्लियर है, बड़ा क्लियर है। तो यहाँ पर आते हैं तो बहुत अच्छे चांसेस है 34 से होने से, 34 तक होने के। अभी इनके जीवन रेखा के विषय में चीज़ों को बताता हूँ मैं। ये इनकी कुछ पॉजिटिविटी थी जिसकी वजह से मैंने अधिकारी के लिए अलाउ कर दिया। सबसे पहले तो प्लैनेट्स अच्छे कंडीशन में है, दूसरी आपकी भाग्य रेखा बड़ी स्पष्ट आपके हथेली पर मौजूद है, तीसरी आपकी स्ट्रांग सूर्य रेखा आपके हथेली पर मौजूद है। और इस केस में व्यक्ति को तरक्की क्यों नहीं मिले, क्यों ना मिले, ज़रूर मिलता है। अभी देखो तो इनकी पहले क्यों नहीं हुआ, पहले भी तो ये चीज़ें मौजूद थी। तो इनके जीवन रेखा का जब मैं प्रेडिक्शंस करूंगा ना, चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। आइए देखते हैं। जन्म के बाद आपके घर में तरक्की हुई होगी। अगर आपके ज़िंदगी में प्रारंभिक समय से प्रोग्रेस रेखा हो ना, तो व्यक्ति काफ़ी भाग्यशाली होते हैं, अपने घर के लिए भी, अपने पति के लिए भी। ये कंफर्म है, ये कंफर्म है। तो ये बचपन से जब भी इनका जन्म हुआ था तभी से भाग्योदय हुआ। कुछ दबाव रहा आपकी ज़िंदगी के प्रारंभिक समय में नॉमिनल सा, तकरीबन आपके बाईसवें साल की आयु में। उसके बाद भी बाईसवें साल के बाद ही प्रगति के योग थे। चौबीसवें से छब्बीसवें तक में कुछ नौकरी के योग भी बन रहे थे आपके ज़िंदगी पर। ये देखो मैं इसको और अच्छे से क्लियर करता हूँ। ये तो हो गई इनकी बचपन की ज़िंदगी, यहाँ पर से आगे सत्रह वर्ष तक की। तो सत्रह वर्ष तक में नॉर्मल दबाव था, अठारहवें वर्ष तक में कह सकते हो आप। अठारहवें के बाद कुछ प्रगति के योग बने थे, लेकिन फिर भी हल्का हल्का राहु लाइन था तो वो कुछ दबाव था। और आप अभी देखो तो बाईसवें साल में एक प्रगति के योग थे, फिर आपके छब्बीसवें साल में भी थे, चौबीसवें साल में भी थे। इस समय कोई ना कोई प्रगति हुई होगी, हो सकता है नौकरी की प्राप्ति आपको हुई हो।
उसके बाद ज़िंदगी ठीक ठाक से चली। यहाँ पर से दो तीन साल से ना, तकरीबन दो तीन साल से सफलता नहीं मिल पा रही, बहुत प्रयास कर रही हैं लेकिन कोई बेनिफिट नहीं मिल पा रहा। कभी मूड स्विंग का प्रॉब्लम हो जाता होगा, कभी कंसंट्रेशन इशूज हो जाती होंगी, कभी क्या होता होगा कि कुछ कुछ नंबर से छूट जा रहा होगा। तो ये सारी अवस्था राहु रेखा की वजह से हो रही है। ये राहु रेखा आपकी बत्तीसवें साल में कंप्लीटली खत्म हो जानी है। तैंतीसवें चौंतीसवें में बड़े प्रगति का योग है, उसके बाद भी कंटिन्यू बेसिस पर छत्तीसवें में भी है, फिर तकरीबन आपके अड़तीसवें में भी है, बयालीसवें साल में भी है, पैंतालीसवें में भी है, फिर तकरीबन सैंतालीसवें में भी है, पचास में, मतलब अपनी तरक्की के योग बने हैं पचास साल तक। उसके बाद पचासवें के बाद यात्राएं भी बहुत ज़बरदस्त हैं, बड़ी बड़ी यात्राएं आपकी ज़िंदगी पर होने के बहुत ही अच्छे चांसेस हैं, बहुत ही अच्छे चांसेस हैं। फिर यहाँ पर से देखो कुछ लाइंस इधर की तरफ से बढ़ रही हैं ना, तो फिर हो सकता है कि घर से दूर का सेटलमेंट या यात्राएं कंटिन्यू बेसिस पे आपकी बनी रहो, जो भी यात्राएं हो। और इस यात्राओं को लेके मेरा एक कंसर्न है कि ये काफ़ी सुखद रहेंगी आपके लिए, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो माइंड रेखा बहुत बढ़िया, तो आपके ज़िंदगी का विवरण ही कर दिया गया है पार्टिकुलरली हर एक एज को लेके। तो पचासवें साल तक तरक्की करते रहो, चौंतीसवें साल से स्टार्ट है। अब इस बीच में कुछ नॉमिनल से राहु रेखाएं, जैसे एक आपकी मान लो फोर्टी ईयर्स के राउंड है, ये नॉर्मल एक राहु रेखा है। इस केस में इंसान को थोड़ी परेशानी आती है ज़िंदगी पर, तो यहाँ पर से थोड़ा सा समस्या हो सकती है आपको, बाकी तो कोई टेंशन नहीं। इसके लिए मैं आपको उपाय अभी ही बता देता हूँ। महादेव की आराधना करें, ईश्वर की भक्ति में लीन रहें और साथ ही साथ दिल से पूजा करें। महादेव को जल चढ़ाएं रोज सुबह उठ के, आपकी ये राहु रेखा खत्म सी हो जानी है, एकदम खत्म सी हो जानी है। तो ये था इनके क्वेश्चंस का आंसर। अभी चलते इनके आगे क्वेश्चन की तरफ कि आगे की जिंदगी कैसी रहेगी, तो मैंने यहां से क्लियर कर ही दिया, टेंशन वाली बात नहीं है। फिर इनके आगे प्रॉपर्टी के योग बहुत ही अच्छे इनके हथेली पर बन रहे हैं, बहुत ही अच्छे प्रॉपर्टी के योग बन रहे हैं आपके छत्तीसवें साल के बाद, जबरदस्त मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग है। ये तो फलित होगा, ये फलित होगा थर्टी सिक्स के बाद। अभी के लिए मेरा आपसे एक क्वेश्चन कह लो या फिर कह लो सॉल्यूशन कह लो कि आपको अगर कंसंट्रेशन इश्यूज आ रही हैं अपने ज़िंदगी पर, खुद से पूछो, अगर आ रही हैं तो सूर्य को जल दीजिए। सॉल्यूशन भी इसी में आ गया कि आपको सूर्य को जल देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप अच्छे पद पे जाना चाह रहे हो तो या चाह रही हो तो। सूर्य को जल देना मतलब आप अपनी ज़िंदगी के सारे नेगेटिविटी को ख़त्म कर रहे हैं, तो वो बहुत ज़रूरी है। और जो थोड़ी बहुत अड़चन आपके ज़िंदगी पर आ रही है या आपके भाग्य दोष की वजह से या किसी और चीज़ों की वजह से, तो वो सारी चीज़ें आपकी ज़िंदगी पर ख़त्म सी हो जाएंगी। तो ये काम करना आपके लिए भी कंपल्सन है, कंपलसरी है। थर्टी सिक्स के बाद अच्छे योग बन रहे हैं, हालांकि इसको मैं क्लियर करूंगा आगे अभी। तो ये कुछ क्वेश्चन थे इनका जिनका मैंने अभी उत्तर करा। अभी इनके हथेली का मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा, तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। तो स्क्वायर पाम इनकी आ रही है देखो कंप्लीटली। इस केस में इंसान अधिकारी तो बन ही जाते हैं, ये कंफर्म है, तरक्की तो पा ही लेते हैं, लेकिन मध्यम एज के बाद, इसका एज ही होता है सत्ताईस अट्ठाईस साल के बाद का बहुत तरक्की आपके ज़िंदगी पर, मतलब मूल तरक्की कह सकते हैं हम।
कि मूल तरक्की होने की एज जो होती है ना, सत्ताईस अट्ठाईस के बाद की होती है। गुलाबी है, गद्देदार अवस्था है 65 परसेंट राज्यों का फल आ रहा है, धन की आगमन अच्छी रहेगी ज़िंदगी पर, इसमें भी किसी प्रकार का संदेह नहीं है। ये तो बहुत बढ़िया, ये तो बहुत बढ़िया। तो ये तो हो गई इनकी ये बात, इनकी सेप वाली बात। और कलर गुलाबी है तो धन को अट्रैक्ट तो करती ही करती है। अब चलते हैं थंब की तरफ़। तो स्ट्रांग व्यक्तित्व मतलब खतरनाक, इच्छा शक्ति भी आपकी प्रबल है, तर्क शक्ति भी बहुत शानदार, डिजायर्स के बहुत ही अच्छे योग आपके तले पर, मतलब अद्भुत हैं, अद्भुत हैं। इस केस में इंसान को बहुत कुछ करना है। सेकेंड फ्रेंच का बड़ा होना ही आपके अधिकारी की नौकरी की तरफ इशारा सा करा देता है। ऐसे व्यक्ति अगर प्रयास करे तो अधिकारी जरूर से बन जाते हैं अपनी ज़िंदगी पर। फिर यहाँ पर से एक यवाकृति मौजूद है, इस केस में इंसान को जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जानी है। इच्छा और तर्क शक्ति में क्या खतरनाक अवस्था बनी हुई है, तो जबरदस्त ताकतवर आपकी इच्छा, जबरदस्त ताकतवर आपकी तर्क शक्ति, और बड़े ही स्ट्रिक्ट नेचर के आप होते हैं, चीज़ों को लाइटली नहीं लेते अपनी ज़िंदगी पर और कोशिश करते हैं कि कुछ बड़ा करके दिखाऊं। तो बहुत ज़बरदस्त आपका थंब है। फिर देखिए समझदारी की योग भी, जो लूप भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं, अपने कार्य को समझदारी से करते हैं, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। तो ज़बरदस्त समझदारी के योग। बाकी खड़ी लाइन्स आपके हथेली पर मौजूद है। इंसान बहुत अच्छे है दिल से, दिल में कोई गलत भावना नहीं है किसी के प्रति, लेकिन कभी कभार गुस्सा ज़्यादा आएगा आपको और ये थोड़ा आपको रूड बना सकता है गुस्सा में, तो इस पर नियंत्रण करो। यही आपके लाइफ के बीच में रोड़ा है, आपके लाइफ में जो सक्सेस आपको मिलनी है उस बीच में रोड़ा का काम ये कर रही है। तो हमेशा कोशिश ये करना है आपको कि आपको गुस्सा पर नियंत्रण करना है, चीज़ें नॉर्मल रहेंगी आपकी ज़िंदगी पर। सारे पॉजिटिव वे में इंडिकेशन है। फर्स्ट फेलेंज कितना बढ़िया, कितना बढ़िया। इस केस में इंसान को तरक्की ना मिले ये तो संभव ही नहीं है, ये तो संभव ही नहीं है। फिर देखिए स्ट्रांग फिंगर, आपकी सारे फिंगर अच्छी है, क्रिएटिविटी आपकी अच्छी है, समझदारी काफ़ी अच्छी है, लॉजिकल बहुत है आप। और एक जो समझदारी होती है ना, ये बड़ी यूनिक है आप में, बड़ी यूनिक समझदारी है। बृहस्पति फिंगर बढ़िया, ये थोड़ा प्रॉब्लम कर सकती है, लीडरशिप क्वालिटी अच्छी रहती है, लेकिन यहाँ पर से कुछ लाइंस अगर आपको दिख जाए ना तो हल्की फुल्की पारिवारिक मामले में लफड़ों को इंडिकेट करती हैं, थोड़ी सी अनबन की स्थिति को भी बताया जाता है इस केस में। तो कहीं ना कहीं आप अपने ऊपर कंट्रोल करके इस चीज़ को ठीक कर सकते हैं। बहुत से लोग ये अभी मुझे बोल सकते हैं कि गुरुजी आप कैसे ये बात कर रहे हैं, मेरे सामने कोई मुझे कुछ बोलेगा मैं सुन लूँगा और मैं उसको कुछ नहीं बोलूँगा, ऐसा हो सकता है क्या? सबसे पहली चीज़, अगर आप नहीं बोलोगे तो अपने महानता का परिचय करा रहे हो, अगर आप बोलोगे तो आप में उसमें क्या डिफरेंस है। हालांकि मैं आपके बातों से कहीं ना कहीं सहमत भी हूँ, हर एक परिस्थितियाँ होती हैं ज़िंदगी पर, लेकिन फिर भी वो इंसान ही क्या जो अपने ऊपर नियंत्रण ना कर पाए, वो कामयाबी ही क्या जो बिना मेहनत के मिल जाए। चलिए जी, तो ये इनके कुछ क्वेश्चन थे, तो ये क्वेश्चन नहीं जो मुझे बताना था मैंने बताया यहाँ पर। फिर देखिए स्ट्रांग आपकी सैटर्न रेखा, मेहनती आप बहुत ज़बरदस्त है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और इनकी देखो आपकी सूर्य फिंगर, सूर्य फिंगर बड़ी बढ़िया है, तो इंसान बहुत हिम्मती होते हैं, बहुत मेहनती भी होते हैं, चूंकि सैटर्न फिंगर से आप मेहनती लग रहे हैं हमें, और सूर्य फिंगर बड़ी है तो हिम्मती बड़ी जबरदस्त। और स्ट्रांग आपकी बुध रे, बुध फिंगर, मतलब इंसान कम्युनिकेशन स्किल वाइज ना गजब के स्ट्रांग होते हैं, गजब के ताकतवर होते हैं, मतलब अपनी बातों को समझा पाना बहुत ही अच्छे तरीके से इनको आता है। इंटरव्यू में बेसिकली आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। हल्की टिंड कर रही है, थोड़ी बिजनेस प्रोस्पेक्टस से आप चीज़ों को देखेंगे या फिर बिजनेस माइंडेड भी ऐसे लोग रहते हैं। बाकी ये तकरीबन फर्स्ट फैलेंस से ऊपर है, मतलब समझ लो कि आपकी जो याददाश्त शक्ति है ना, ये भी बड़ी अच्छी होती है, कम्युनिकेशन स्किल तो अच्छी होती ही होती है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। तो ज़बरदस्त आपका फिंगर आपके हथेली पर मौजूद। फिर चलिए आइए दिखाते हैं इनके बृहस्पति को। तो बृहस्पति काफ़ी अच्छी है, तो इस केस में इंसान को हायर अथॉरिटी पोस्ट जरूर से दिलवा देती है, इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं है, ये तो कंफर्म है, ये एकदम कंफर्म है। आइए बृहस्पति पर कुछ इनके इंडिकेशंस बने हुए हैं, उसको भी दिखाते हैं। तो ये देखो स्क्वायर, जबरदस्त स्क्वायर इनके हथेली पर मौजूद, ये आपको अथॉरिटी पोस्ट जरूर से दिलाता है आपके जिंदगी पर। और बाकी कुछ लाइंस दो वो आपके हथेली पर मौजूद है। इस केस में क्या होता है ना, इंसान बड़े परोपकारी होते हैं, बड़े परोपकारी होते हैं, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। बृहस्पति काफी शानदार, तो अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाएंगे। प्रारंभिक समय थोड़ा स्ट्रगल रहता है इस केस में, थोड़े कुछ लफड़े रहते हैं, यश की प्राप्ति में थोड़ी कमी रहती है, लेकिन वो प्रारंभिक समय में, इसके बाद से चीजें अच्छी रहती है आपकी जिंदगी पर। तो जबरदस्त स्क्वायर आपके हथेली पर मौजूद, ये आपको कंफर्म अच्छे पद पे पहुंचा ही देता है। फिर देखिए आपकी और भी कुछ लाइंस है, ये आपके परोपकारी मतलब सेवाभावी नेचर है, इसका मतलब ये होता है। और यहाँ पर से एक ट्रायंगल भी है, तो अपने डिग्री पूरा करने के योग को भी दर्शाते हैं, या ये माइंड रेखा के साथ है, तो माइंड के पावर को इंक्रीज करती हैं ये, इसमें कोई डाउट नहीं है। फिर देखिए यहां से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज्यादा मेहनती, इसमें कोई डाउट नहीं है। बाकी फेट लाइन ना आपकी एक देखो सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग भी बताई जा रही है यहां पर। ये जो भाग्य रेखा का ब्रांच है ना, ये सरकारी क्षेत्र से धन लाभ की तरफ इशारा करा रही है, एक घर से दूर की यात्रा की तरफ भी इशारा करा रही है, और आपकी फेट लाइन जिंदगी के लास्ट तक मौजूद है। यहां पर से भी देखो फेट लाइन के ब्रांच है, तो भाग्य का तो ज्यादा दिक्कत है नहीं आपको। बाकी देखो तो एक शुक्रवार थोड़ी डिस्टर्ब थी आपके हथेली पर, इस केस में इंसान को मूड स्विंग की प्रॉब्लम होती है, तो अपने ऊपर कंट्रोल करने की आवश्यकता है। बाकी लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत बढ़िया है, इंसान बहुत समझदार होते हैं। अगर आपने किसी जॉब के लिए पूछा है तो ये एक बहुत सोचा समझा हुआ रणनीति है आपका, और आप इसके लिए मेहनत भी कर रही हैं, क्योंकि ऐसे लोग यूजलेस की तरह क्वेश्चंस नहीं करते। तो बहुत आप मेहनती हैं, बहुत बेसिक नॉलेज आपकी अच्छी है, इसमें कोई डाउट नहीं, ज़बरदस्त है। और स्ट्रांग सूर्य रेखा आपके हथेली पर मौजूद, स्ट्रांग। इवन यहाँ से भी एक हल्की सी ब्रांचेस खुली है और यहाँ से भी एक बन रही है, यहाँ से भी आगे निकल रही है। तो इस केस में इंसान को प्रॉपर्टी वगैरह मिलता है, घर से दूर का वास भी होता है, साथ साथ घर से दूर की उन्नति भी होती है, क्योंकि ये लाइंस कहीं ना कहीं आपको घर से दूर का वास भी कभी कभार करा देती है। और दूसरा आपकी चंद्रमा पर भी कुछ लाइंस है जो इस योग को और प्रबल कर रहे हैं। तो ये तो कंफर्म है। बाकी ये प्रॉपर्टी का योग को ज़्यादा दर्शाती हैं आपकी ज़िंदगी पर।
उसके बाद का मैं आपको दिखाऊं तो यहां पर देखो, तो यहां पर से कुछ एक स्टार मुझे दिखा, बहुत स्पष्ट, बहुत स्पष्ट बना है। तो सूर्य पर्वत पर स्टार है, तो इंसान को नेम फेम चाहिए और ये जिस भी पद पर रहेंगे अच्छे ही पद पर ये वास करेंगे और इन और इनको उस पद के रिगार्डिंग वैल्यू मान सम्मान बहुत ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि स्टार आपके वैल्यू मान सम्मान को बढ़ा देता है आपकी ज़िंदगी पर। आप अपने ज़िंदगी पर मान सम्मान तो ज़रूर अचीव कर पाते हो, इसमें कोई डाउट नहीं, इसमें कोई संदेह नहीं है। और सूर्य रेखा के एक से ज़्यादा ब्रांच थे, ये भी बहुत अच्छी बात है आपके तले पर। ये देखो एक है, यहाँ पर से दो हैं, ये सब आपके टैलेंटेड होने का परिचय करा रही हैं आपकी ज़िंदगी पर। बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हो आप और आपकी सन अच्छी है तो नेम फेम चाहिए, वो तो उसके लिए आप मेहनत भी करती हो। बुध भी अच्छा है, सन मरकरी का अच्छा होना, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाली महिला हैं आप। और बाकी खड़ी लाइंस मौजूद है, इंसान बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं, अपने कार्य को बड़े समझदारी के तहत करते हैं, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। और बुद्ध रेखा बन जाए तो मतलब इंटेलिजेंस लेवल को दर्शाती हैं, या व्यापार करो या जॉब करो, मतलब इंटेलिजेंट हो, यही समझ लो, किसी भी चीज़ में आप एक अच्छे मुकाम पर ज़रूर पहुंच पाओगे। तो ज़बरदस्त आपकी सन मरकरी आपके तले पर मौजूद। मंगल बड़ा बेहतरीन है। कुछ लाइन्स है तो नॉर्मल धोखेदारी को इंडिकेट करते हैं तकरीबन पैंतीसवें वर्ष की आयु तक, तो थोड़ा सा ना संभल के रहना इस पैंतीसवें साल तक। और आपकी दोनों ही मंगल बड़ी ज़बरदस्त है, बड़ी ज़बरदस्त, मतलब बहुत खतरनाक है। इस केस में क्या होता है ना, इंसान के अंदर एक जुनून होता है कुछ करने का, पराक्रम तो बहुत अच्छा होता है आपका, जुनूनी व्यक्ति हैं आप, और उसी जुनून के आधार पर ज़िंदगी पर बहुत कुछ अचीव करती हो आप, बहुत कुछ। तो ज़बरदस्त आपकी मंगल आपके तले पर मौजूद, दोनों ही मंगल खतरनाक पराक्रमी है, प्रशासन विभाग में योग बनते हैं आपकी ज़िंदगी पर। बाकी थोड़ी सी बुद्ध रेखा डिस्टर्ब है ना, तो ये थोड़ा स्वास्थ्य को लेकर हल्की फुल्की प्रभावित रखेगी, लेकिन मंगल अच्छा है तो वो कहीं ना कहीं बचाव करेगा। फिर भी आपको अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आवश्यकता है, लापरवाही कम करने की आवश्यकता है। तो दोनों मंगल बहुत शानदार। चंद्रमा बहुत अच्छी है आपकी, तो इंसान की ज़िंदगी पर पैसे की फ्लो बनी रहती है। घर से दूर का यात्रा या घर से दूर का वास ये दर्शाता है कुछ विदेशी धरती से धन लाभ के योग से भी आ रहे, यात्राएं भी बड़ी बड़ी आपकी ज़िंदगी पर दिख रही है हमें, सारे यात्रा के लाइन्स है। चंद्रमा अच्छी है, कुछ लाइन्स भी बहुत क्लियर है आपके हथेली पर, तो बेसिकली यात्राएं रहेंगी, लेकिन पैसे की फ्लो ज़िंदगी पर अच्छी बनी रहेगी आपकी, इसमें कोई डाउट नहीं है। फिर देखिए इनकी यहाँ पर से, ये देखो केतु पर्वत पर बहुत से इंडिकेशंस हैं। ये देखो ये सारे यात्रा के लाइन्स है, ये जितने हैं ना सारे यात्रा के लाइन्स हैं। और स्ट्रांग फिश आपके जीवन रेखा के साथ, स्ट्रांग फिश मतलब आकस्मिक धन लाभ के योग तो बहुत ही शानदार, ये सारे यात्रा के लाइन्स हैं, मतलब जिंदगी पर यात्राएं होंगे बहुत लंबी, इसमें कोई डाउट नहीं है, यात्राएं तो हैं आपकी जिंदगी पर। और देखो फिश है तो आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है, ये भी कंफर्म है। बाकी शुक्र तो बड़ा जबरदस्त, घर से बहुत स्ट्रांग है, पर्सनैलिटी अच्छी होती है, हस्बैंड काफ़ी सपोर्टिंग मिलते हैं, शुक्र अच्छा, जिंदगी बहुत अच्छी बीतती है आपकी। कुछ नॉमिनल स्ट्रेस के लाइन तो, तो बेसिकली स्ट्रेस तो हुआ नहीं होगा इस केस में, वो बहुत नॉमिनल थे। शुक्र बढ़िया है तो फिर लाइफ लॉन्ग आपकी ज़िंदगी बड़ी मस्त रहेगी। और ये देखो आपके स्ट्रांग आपके स्क्वायर्स बने हुए हैं, इस केस में इंसान को लग्जरी का सुख मिलता है, कुछ शेयर मार्केट में इन्वेस्ट के योग भी बने हैं और मनी मैनेजमेंट के तो बहुत ही उम्दा योग, मतलब आप पैसे मैनेज करने में तो माहिर हो माहिर। और लग्जरी का प्रॉपर सुख आपको मिलना है और आपकी लग्जरी के लाइंस भी बहुत ही शानदार आपके हथेली पर मौजूद। इस केस में ऐसे व्यक्ति को लग्जरी का सुख तो मिलता ही मिलता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। फिर देखिए यहाँ पर स्ट्रांग आपकी, स्ट्रांग आपकी मंगल, इस केस में व्यक्ति काफी पराक्रमी, काफी पराक्रमी है, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। और एक स्क्वायर आपका बना हुआ है, इवन दो दो तो प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा, एक करोड़ में जमीन खरीदोगे आप, एक करोड़ में जबरदस्त प्रॉपर्टी का सुख, ये भी देखो कंफर्म है। और मस्त मंगल रेखा, ऐसी मंगल रेखा तो बहुत ही कम हथेली पर देखने को मिलती है, मतलब ये तो अद्भुत है। और जीवन रेखा भी मस्त है, आयु दीर्घायु है, पचहत्तर प्लस की आयु है, इसमें कोई संदेह नहीं है। हालाँकि आयु को लेकर ज़्यादा टेंशन लेना भी नहीं है, लेकिन फिर भी आयु आपकी बड़ी जबरदस्त है, बड़ी जबरदस्त है। और मंगल क्या खूबसूरत मंगल है, इस केस में इंसान ओवर पराक्रमी होते हैं, एकदम ओवर पराक्रमी। और ये पराक्रम का मतलब ये होता है कि कुछ करने के लिए एक अच्छी डेडिकेशन आपके अंदर होती है। फिर चलिए इनके जीवन माइंड रेखा पर, हालाँकि कुछ लाइन्स है नॉमिनल है तो हल्की फुल्की टेंशन वाली नेचर को इंडिकेट करती हैं, वो हल्की फुल्की मानसिक दबाव को दर्शाती है, इसको आप बहुत ही आराम से ठीक कर सकते हैं, ये जान के कि ज़्यादा सोचना नहीं है। माइंड रेखा काफ़ी अच्छी है आपकी, दिमाग के तो काफ़ी तेज है, लेकिन माइंड रेखा में कुछ प्रॉब्लम्स हैं। ये देखो कुछ दबाव के एज से आप गुजर रही हैं तो कुछ कुछ दबाव आपकी ज़िंदगी पर रहा होगा। तकरीबन आपकी ज़िंदगी के छत्तीसवें वर्ष से लेके फोर्टी ईयर्स तक में एक हल्का सा यवा कह लो या फिर थोड़ी सी डार्कनेस फील हो रही है। इस केस में थोड़ा ज़्यादा प्रेशर आप फील कर सकती हैं। हालाँकि उस समय आपकी प्रोग्रेस लाइन है और भाग्य रेखा भी अच्छी है तो ज़्यादा दिक्कतें नहीं होंगी, लेकिन फिर भी ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना है। और उस समय के लिए मैं आपको बता दूँ, अगर ये आपको फील हो रहा है तो आप मेडिटेशन करना इमीडिएटली शुरू कर देना उस समय से, या अभी से भी आप कर लो, पाँच मिनट ही करो, दस मिनट ही करो, लेकिन करो ज़रूर। उसके बाद से माइंड रेखा काफ़ी अच्छी है, ओवर कॉन्फिडेंस में डिसीजन मत लेना। हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है, कुछ इमोशनल नेचर तो है, बाकी ये हार्ट लाइन ठीक है, ऐसे लोग बहुत इमोशनल तो होते नहीं है। बाकी बैलेंसिंग डिस्टेंस बहुत ही अच्छी, इंसान दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है। कहीं ना कहीं इसके नेगेटिविटी को दूर करने के लिए ये बैलेंसिंग डिस्टेंस आपका बहुत ज़्यादा मदद कर रही है आपके हथेली के माध्यम से, जो मुझे दिख पा रहा है। तो हार्ट माइंड रेखा काफ़ी अच्छी है। अभी भाग्य रेखा पर चलता हूँ। तो बचपन से ही भाग्य रेखा का साथ था, यहाँ पर से एक ट्रायंगल था तो जन्म के बाद तरक्की हुई होगी, बचपन से ही भाग्य रेखा अच्छी थी आपकी। यहाँ से भी देखो भाग्य रेखा का बहुत ही अच्छा साथ था आपकी ज़िंदगी पर। और ये फिर ये वाली एक अटैच हुई ना, सारे सपोर्ट करने वाली लाइन है भाग्य रेखा को, ये जितने लाइन्स है ना ये सपोर्ट कर रहे हैं आपकी भाग्य रेखा को, ये भी कंटिन्यू बेसिस पर बनी है। आगे भी भाग्य रेखा का साथ है। यहाँ पर से भी देखो भाग्य रेखा आपकी जुपिटर तक गई है। इस केस में व्यक्ति को सरकारी क्षेत्र से धन लाभ होता है। एक आपके सूर्य तक गई है तो विदेशी धरती से धन लाभ भी होता है। और इसी भाग्य रेखा के साथ एक मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग जो कि 36 वर्ष के बाद सक्रिय है आपकी ज़िंदगी पर, और कुछ बड़े से ट्रायंगल हैं जो कि इसके नेगेटिविटी को दूर कर रही हैं। माइंड रेखा और हार्ट लाइन के सारे ट्रायंगल्स ये दूर कर रही हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। आगे 36 के बाद प्रॉपर्टी मिलने के बहुत ही अच्छे आसार हैं इस केस में, बहुत ही अच्छे आसार है। और ये सपोर्ट करने वाली लाइन से इस एज में आपको ज़्यादा फायदा हुआ होगा और आगे भी फायदे होने के बहुत ही अच्छे चांसेस हैं।
और ये एक लाइन जो है ना, ये लाइन अभी मुझे लगता है भाग्य रेखा से मिलेगी, तो ये भी यात्राओं की तरफ ही परिचय कराती है, इसमें कोई डाउट नहीं है, कंफ्यूजन में नहीं रहना। यहाँ से भी एक सूर्य रेखा बनी है जो कि वीणुमा आकृति का फॉर्मेशन की थी। इस केस में इंसान को तरक्की तो मिलती ही मिलती है, कंफर्म मिलती है। और यहां से देखो तो एक रेखा आपकी दो तीन आपकी चंद्रमा पे जा रही है, बुद्ध रेखा के ब्रांचेस। ये क्या दर्शाती है, एक तो यहां पर से आपके मनी ट्रायंगल तो बनाई, एक ग्रेटर ट्रायंगल भी क्लियर कट बनाई, तो पैसे जमा करने वाली महिलाएं, पैसे का दिक्कत नहीं होता, लेकिन एग्जैक्ट बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं बना है, नॉमिनल सा बनाए तो मतलब पैसे ये लोग जरूर कमाते हैं अपनी ज़िंदगी पर। मूल समय आपका थर्टी सिक्स ईयर के बाद आपकी ज़िंदगी पर चेंज होता हुआ नजर आएगा, या थर्टी फोर के बाद। तो ये सारे लाइन्स को मैंने शायद कवर कर लिया। ये कुछ राहु रेखा है तो इसके लिए ज़्यादा टेंशन मत लेना, ये राहु रेखा है, ये पर्टिकुलरली कुछ एजेस में, जैसे ये पचपन साल में कुछ नॉर्मल प्रॉब्लम्स को दर्शा रही है, इसके बाद कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो ये था इनके का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।